हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Drishti PCS में। मैं हूं केवल आपके सामने। फाइनली सड़सठवीं बीपीएससी की परीक्षा हो चुकी है और प्रारंभिक परीक्षा के बाद अब इस परीक्षा का परिणाम आने का इंतजार आप सभी विद्यार्थी कर रहे होंगे। आप में से कुछ विद्यार्थी ऐसे होंगे जिन्हें पूरा भरोसा होगा कि उनकी प्रारंभिक परीक्षा में वे अच्छे अंक से पास हो जाएंगे, यानी कि एग्जाम क्वालिफाइड कर लेंगे। उसके अलावा दूसरे ऐसे होंगे जो कि अभी शंका में होंगे, उन्हें पता नहीं चल रहा होगा कि वे कट ऑफ मार्क्स से इस पार हैं या तो उस पार हैं। तीसरे ऐसे विद्यार्थी होंगे जिन्हें काफी निराशा हो रही होगी कि उनका कट ऑफ तक नंबर नहीं आने वाला है। इन तीनों ही परिस्थितियों में अगर मुझे कोई एक ऐसी सलाह देनी हो जो कि कॉमन हो तो वह यह होगी कि आपको हार नहीं माननी है, आपको लगे रहना है, आपको आगे बढ़ते रहना है। आप जिस भी परिस्थिति में हो आपको आगे की तरफ देखना होगा, आगे की दिशा में बढ़ना होगा। तो फिलहाल आज का यह जो वीडियो है इसमें हम चर्चा करने वाले हैं किस प्रकार से जो सड़सठवीं बीपीएससी परीक्षा हुई है उसमें यह लाभदायक रहा है टारगेट बीपीएससी सीरीज। और ना सिर्फ टारगेट बीपीएससी सीरीज लाभदायक रहा है, यह चैनल जिसने भी फॉलो किया है उसे किस किस प्रकार से इस परीक्षा में लाभ मिला होगा। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं हम आज के वीडियो में आपके द्वारा आए कुछ कमेंट से। तो परीक्षा के बाद आप में से कई विद्यार्थियों ने वीडियो में कमेंट किया था target BPSC Bihar special series में कि काफी प्रश्न आए थे और इस प्रकार के कई कमेंट्स मैंने देखे। तो मैंने सोचा कुछ प्रश्नों को लेकर आपके सामने आता हूं। लगभग कितने प्रश्न हैं वो तो आपको पता ही होंगे, आप में से जितने विद्यार्थी हैं वे जानते होंगे कि कितने प्रश्न फंसे हैं और कहां-कहां से फंसे हैं। लेकिन हमें यह देखना होगा कि प्रश्न किस प्रकार से आते हैं और हमें किस प्रकार से उनका अध्ययन करना होता है। तो कुछ प्रश्नों के साथ हम आगे बढ़ते हैं, उसके बाद हम देखेंगे। जैसे कि एक प्रश्न आया था भारतीय लेखिका गीतांजलि श्री के बारे में, जिन्हें कि क्या मिला था अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार, टॉम्ब ऑफ सैंड, इनसे जुड़ा हुआ एक प्रश्न आया था। इसके अलावा एक प्रश्न आया था आर्थिक सर्वेक्षण से प्राथमिक क्षेत्र की वृद्धि दर रही, जिसमें कि हमने प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र और तृतीय क्षेत्र तीनों के बारे में पढ़ा था और इससे जुड़ा हुआ प्रश्न आपने देखा था, आपसे बिल्कुल बना होगा, जिसने भी यह वीडियो देखा होगा या आपने कहीं भी पढ़ा होगा तो आपसे बिल्कुल बना होगा। इसके अलावा देखिए सीता की विश्व की सबसे ऊंची प्रतिमा कहाँ स्थापित हुई थी? सीतामढ़ी में। हमने डिटेल में यहाँ पे बात की थी माता सीता की कितनी ऊंची मूर्ति है, कहाँ पर है, किस जिले में है, इस बारे में हमने ना सिर्फ एक लाइन में चर्चा की थी, हर खबर में, कि चाहे यहाँ की बात हो, चाहे यहाँ की बात हो, चाहे किसी भी प्रश्न की बात हो, जो हम वन लाइनर में आप जितनी बातें देखते हैं टारगेट बीपीएससी में या बिहार स्पेशल में, तो वो सिर्फ वन लाइनर नहीं होता है, उससे जुड़ी हुई जितने भी महत्वपूर्ण जानकारी होती है हम उस पर भी चर्चा करते हैं। आप में से जितनों ने भी यह वीडियो देखा होगा टारगेट बीपीएससी का या बिहार स्पेशल का, तो आपको पता होगा कि किस प्रकार से हम उसमें हर टॉपिक को कवर करते हैं।
अब देखिए, एक प्रश्न था, सबसे स्वर्ण भंडार वाला जिला कौन सा है, इस पर भी हमने चर्चा की थी, जमुई है, कितना है वहां पे यह भी देखा था। उसके अलावा ऑपरेशन गंगा जो कि यूक्रेन से संबंधित था वह भी देखा था, इस पे भी चर्चा की थी। सुनंदिनी कार्यक्रम, इस पे भी चर्चा की थी। और क्या था, हाँ, हर घर तिरंगा अभियान, इस पे भी विस्तार से चर्चा की थी हमने। और उसके साथ ही और कौन है, दीप श्रेष्ठ। दीप श्रेष्ठ क्या था, Dada Saheb Phalke Indian television award 2021 लिखा हुआ है, ठीक है, तो 21 का था, 22 का तो अभी आया था, आपको पता होगा। उसके अलावा देखिए, हर घर दस्तक दो अभियान टीकाकरण संबंधित है, ठीक है, यह भी हमने अच्छे से पढ़ा था। यह हर घर दस्तक दो है तो वन कब आया था और किस लिए यह अभियान आया था, उसके पीछे का क्या बैकग्राउंड था, इस बारे में भी हमने जब यह पढ़ रहे थे TARGET बीपीएससी का जिस एपिसोड में यह प्रश्न था वहां पर हमने विस्तार से चर्चा की थी। उसके अलावा देखिए, किस ऑपरेशन के तहत भारत सरकार ने यूक्रेन में फंसे भारतीय छात्रों व नागरिकों को सुरक्षित निकाला, ऑपरेशन गंगा पहले भी अभी जिक्र किया था। कुछ अन्य ऑपरेशन भी थे जिनके बारे में हमने जिक्र किया था। उसके साथ ही देखिए, आत्मनिर्भर बिहार के बारे में हमने चर्चा की थी, तो इस आत्मनिर्भर बिहार में से जो सात निश्चय हैं उन पर हमने पर्याप्त डिस्कशन किया था, हर निश्चय के बारे में विस्तार से देखा था, जिससे कि प्रश्न पूछा गया था और जिसने भी वीडियो देखा होगा उससे जरूर बन गया होगा, उसका यह प्रश्न गलत नहीं होगा। उसके अलावा वनावरण वाले जब जो फॉरेस्ट रिपोर्ट का था उसमें जैसे कि ये क्षेत्रफल की बात हो गई, ये तो आपको पता ही होगी, आपने पढ़ा ही होगा। तो कहने का मतलब ये कि हम जो टॉपिक कवर कर रहे थे उसमें कहां से प्रश्न आ सकता है यह तो कोई कह नहीं सकता, लेकिन जो महत्वपूर्ण बातें हैं वो हमने कवर की थी, वहीं के आसपास प्रश्न हमें देखने को मिल रहे थे। ना सिर्फ TARGET बीपीएससी से, ना सिर्फ बिहार स्पेशल से, Drishti PCS में और भी प्रोग्राम्स आते हैं, वहां से भी आपको करंट अफेयर के क्वेश्चन मिल जाएंगे। अगर आपने पूरा चैनल अच्छे से फॉलो किया है, उसके प्रोग्राम को फॉलो किया है, तो आपको कितने प्रश्न आपको मिले हैं इस परीक्षा में उसकी संख्या आप निर्धारित अभी नहीं कर पा रहे होंगे, पर्याप्त संख्या है। उसके अलावा आप देखिए, एक प्रश्न था बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसको ध्यान से देखिएगा कि मैंने इकोनॉमिक सर्वे वाले वीडियो में बताया भी था कि दो सबसे गरीब जिले अररिया और शिवहर, इनके बारे में था। प्रति व्यक्ति आय यहां पे सबसे कम कहां पे दिख रही है, शिवहर में दिख रही है, और उससे थोड़ी सी बेहतर है अररिया की। तो अवरोही क्रम में हमें जब देखना था प्रश्न के विकल्पों में, तो सबसे अंत में किसे आना चाहिए था, सबसे अंत में शिवहर को आना चाहिए था, उसके जस्ट पहले किसे आना चाहिए था, तो अररिया में। तो इस प्रश्न में शायद डी ऑप्शन था जिसका उत्तर, जो उस प्रश्न का उत्तर था वह डी ऑप्शन में मौजूद था। उसके अलावा भारतीय वन रिपोर्ट में हमने एक रॉयल बंगाल टाइगर के बारे में जब चर्चा की थी तो वहां पे हमने टाइगर प्रोजेक्ट के बारे में भी विस्तार से चर्चा की थी। इसके अलावा पहले भी एक बार चर्चा की थी तो विस्तार से कि टाइगर प्रोजेक्ट क्या है, कब शुरू हुआ, उस पर चर्चा की थी, तो वो प्रश्न भी आपका सही हुआ होगा। एक प्रोग्राम हमारा आता है स्टेट एटलस का, तो इस बिहार स्पेशल के लिए भी हमने चलाया था, उससे जुड़े हुए प्रश्न भी देखने को मिले थे, जैसे कि बिहार का शोक, उस सिल्क सिटी ऑफ बिहार।
और कुछ प्रश्न देखिए, जैसे कि खुदीराम बोस ने किस स्थान पर किंग्सफोर्ड की हत्या का प्रयास किया था, इसका उत्तर आपको पता ही होगा। उसी प्रकार से आप देखिए बिहार के किस जिले को सिल्क सिटी कहते हैं, इस प्रकार के जो प्रश्न है, जैसे इसका उत्तर क्या है, भागलपुर। आपको याद होगा कि हम जिला एक नजर में प्रोग्राम आपके लिए लेकर आए थे, जिसमें कि राज्य के सभी जिलों को एक एक करके हम कवर कर रहे हैं। शुरुआत हमने पटना से की थी और सबसे ज्यादा जिले जो हमने अभी जिस राज्य के कवर किए हैं वो है बिहार। तो अब आप देखिए, चाहे ये किंग्सफोर्ड की हत्या का मामला हो, किसी जिले का जो मामला था, भागलपुर का था, यह भी एक मामला हो गया। तो इस प्रकार के जितने भी हम देखते हैं कि जिले से जुड़े हुए प्रमुख जानकारी है जो कहीं खास जगह पे कवर नहीं हो पाती है, उसे भी हमने उस जिला एक नजर प्रोग्राम में कवर किया है। यानी कि लगभग आप सब कुछ पढ़ भी लेते हैं और अगर कुछ छूट जाता है तो जिला एक नजर प्रोग्राम आप देखेंगे तो वहां पे कुछ महत्वपूर्ण जानकारी आपको जरूर मिलेगी जो आपकी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण होगी। और जिन्होंने यह प्रोग्राम फॉलो किया उन्होंने देखा भी होगा, आपको कुछ प्रश्न इस प्रकार के दिखे भी होंगे और आगे भी दिखेंगे। अगली परीक्षा में भी आपको इस प्रकार के प्रश्न मिलेंगे जो शायद आपको कहीं ना मिले, लेकिन जब आप देखेंगे कि जिला एक नजर प्रोग्राम जो चल रहा है वहां पर वह जानकारी मौजूद है। तो इसी प्रकार से प्रश्न पूछ लिए जाते हैं, क्योंकि हमने जितने भी जानकारियां वहां पे दी हैं सब ऑफिशियल जानकारी है या ऐसी जानकारी है जो वहां की जिले की कुछ विशेष जानकारी है जिससे गहराई पर जाकर आयोग द्वारा प्रश्न पूछा जा सकता है। तो उसे भी ध्यान रखना है। जैसे कि यह जिला एक नजर प्रोग्राम है, स्पेशली हम उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और बिहार तीन राज्यों को लेकर आगे बढ़ रहे थे। आपको जैसे ही बताया था कि बिहार राज्य के सबसे ज्यादा जिले कवर हुए हैं, अगली परीक्षा आने वाली है तो उसके लिए भी हम इसके जिले पूरे कवर कर लेंगे और साथ में उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश तो चलता ही रहेगा, आने वाले और जिले हैं उन्हें भी हम कवर करेंगे अन्य राज्यों के। तो आपने अगर इस प्रकार का जो भी प्रोग्राम का डिजाइन है नहीं देखा होगा तो आप एक बार प्लेलिस्ट में जाके जरूर देखिएगा, आपको या तो डिस्क्रिप्शन में भी है मिल जाएगा। इसके अलावा देखिए और क्या है, स्टेट एटलस का प्रोग्राम जो मैंने आपसे बताया था, इसमें भी हम बिहार राज्य को, उत्तर प्रदेश को, मध्य प्रदेश को, राजस्थान को कवर करते हैं, जहां पे राज्य की भौगोलिक विशेषता को आप और अच्छे से रिवाइज कर सकते हैं। ना सिर्फ रिवाइज कर सकते हैं, जो राज्य का जो एटलस है, स्टेट का जो एटलस है, जो मैप है, उस मैप को आप जितने अच्छे से समझेंगे आपकी तैयारी के लिए वह उतना ही बेहतर होगा, ना सिर्फ प्रीलिम्स के लिए बल्कि मेंस के स्तर पर भी। उसके अलावा एक प्रोग्राम है साइंस दिस वीक। आपको पता है कि आपकी परीक्षा में साइंस से भी पर्याप्त प्रश्न पूछे जाते हैं, तो आपको साइंस के लिए भी अपने आप को अपडेट रखना होगा। तो हर हफ्ते यह प्रोग्राम आता है साइंस दिस वीक, इसे भी आप कवर कर सकते हैं, ना सिर्फ प्रीलिम्स में या आपके मेंस में भी काम देगा। इसकी भी प्लेलिस्ट में आप जाके देखिएगा वीडियोस किस प्रकार से हैं या आपके लिए किस प्रकार से लाभदायी हो सकता है, इसे आप जरूर देखिएगा। इसके अलावा स्टेट स्कीम का प्रोग्राम एक आता है, छोटी छोटी स्कीम्स होती हैं, दो दो मिनट में आप देखिए, हम दो दो स्कीम तीन तीन मिनट में, दो दो मिनट में कवर करते हैं। तो आपके राज्य की जितनी भी स्कीम है उसकी एक प्लेलिस्ट है, उसको आप आराम से देख के रिवाइज कर सकते हैं और इससे जुड़े हुए प्रश्न आते ही हैं, आपने प्रश्न पत्र देखा ही होगा। इसके अलावा एक इन शॉर्ट्स प्रोग्राम आता है। यह जो इन शॉर्ट्स प्रोग्राम है इसमें हम करंट अफेयर के ही टॉपिक को कवर करते हैं, लेकिन इसमें खासियत यह होती है कि यह इस प्रकार से डिजाइन किया गया है कि यह ना सिर्फ आपके प्रीलिम्स के लिए महत्वपूर्ण है, या आपके मेंस के स्तर पर भी महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि इसमें हम महत्वपूर्ण पॉइंट्स को अच्छे से कवर करते हैं मेंस के लिहाज से। अब आगे देखिए आप, बीपीएससी करंट अपडेट, एक स्टेट करंट अपडेट का प्रोग्राम आता है, जैसे BPSC current update, Madhya Pradesh current update, Uttar Pradesh current update. इसमें क्या करते हैं कि सात दिन का सात दिन का करंट न्यूज राज्य विशेष का हम कवर करते हैं और हर सप्ताह एक वीडियो आता है आपके राज्य से जुड़ा हुआ, यानी कि बीपीएससी करंट अपडेट हफ्ते में एक दिन आएगा, जो कि सात दिनों की महत्वपूर्ण जो खबरें होती हैं उस राज्य से संबंधित, उन्हें यहां पर कवर किया जाएगा। तो अगर आपकी परीक्षा तुरंत नहीं है तो आपको TARGET बीपीएससी का इंतजार नहीं करना है, अगली परीक्षा के लिए TARGET बीपीएससी का इंतजार नहीं करना है। यही बीपीएससी करंट अपडेट आपको अभी से देखते रहना है, हर हफ्ते इसे फॉलो करना है। आपकी परीक्षा अगर बहुत समय बाद हो रही है तो आपको इसे साथ में लेते हुए चलना है। ना सिर्फ इसे, जो मैंने करंट अफेयर के प्रोग्राम बताए थे, जैसे कि इन शॉर्ट वाला प्रोग्राम बताया था, एक और प्रोग्राम है, यह है PCS current news. PCS current news मात्र दो मिनट के प्रोग्राम होते हैं, जिसमें कि करंट अफेयर उसी दिन का करंट अफेयर उसी दिन आपको लगभग मिल जाता है हमारे चैनल पे। इस दो मिनट में आपको महत्वपूर्ण खबर मिल जाती है जो आपकी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है। इस प्रकार से दिन भर में जितनी महत्वपूर्ण खबरें थी दो दो या एक एक मिनट की रहती हैं, आप उसे देख सकते हैं, एक साथ देखें, आराम से अलग अलग देखें, आपके ऊपर है। लेकिन जब आप इसे डेली डेली अपडेट अपने आप को रखेंगे, करंट अफेयर जितना हो गया नेशनल इंटरनेशनल, उसे डेली अपडेट रख रहे हैं, वीकली आप स्टेट करंट अपडेट रख रहे हैं, तो इससे होगा यह कि जब आप TARGET बीपीएससी में आएंगे, जब हम रिवीजन क्विक रिवीजन सीरीज चलाते हैं, तो आपको उस वक्त एक तो यह फायदा होगा कि आपका सारा का सारा रिवीजन हो जाएगा। दूसरा फायदा यह होगा कि कुछ चीजें अगर एक जगह छूट रही हैं तो दूसरी जगह कवर हो जाएंगी और दूसरी जगह छूट रही हैं तो एक जगह वो कवर हो ही जाएगी। इस प्रकार से जो पहली बार तैयारी कर रहे हैं उन्हें भी इसे फॉलो करना है, जो पहली बार एक बार तैयारी कर चुके हैं और अभी शायद उनका पेपर अच्छा ना गया हो और उन्हें दोबारा से तैयारी करनी हो, दोबारा से अपनी तैयारी को धार देनी हो, तो आपको इस प्रोग्राम को बहुत ही सीरियस होकर फॉलो करना होगा। न सिर्फ एक प्रोग्राम को, अपने जो भी परीक्षा से जुड़े हुए जितने भी महत्वपूर्ण प्रोग्राम हैं, मैंने जिला एक नज़र बताया, उसके अलावा पीसीएस इन शॉर्ट्स बताया, पीसीएस करंट न्यूज़ बताया, स्टेट एटलस बताया, इन सारे प्रोग्राम्स को आप अपने हिसाब से शेड्यूल बनाइए, अपना टाइम बनाइए कि किस हिसाब से आप कब कब इस वीडियो को देखेंगे, किस स्पीड में देखेंगे, जल्दी जल्दी देखेंगे, आराम से देखेंगे, नोट्स बनाएंगे। कुछ डिसीजन आपको भी लेने होंगे कि आप किस प्रकार से अपनी तैयारी को आगे चल के धार देंगे। तो महत्वपूर्ण बात यह है कि आप हमसे जुड़े रहें। अगर आप अभी पहली बार इस चैनल पर आए हैं तो सब्सक्राइब कर ही लीजिए। अगर आप पहले से भी आते रहे हैं लेकिन सब्सक्राइब करना आप भूल गए हैं, या तो गलती से आपने बस यूट्यूब में सर्च किया होगा और यहाँ तक पहुंच गए होंगे, तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन भी दबा दीजिए, तो नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। और जितनी भी प्लेलिस्ट मैंने आपसे बताई हैं इसी चैनल पर मौजूद हैं, आप देख सकते हैं। आप में से अब कुछ लोग सवाल करेंगे कि सर मेंस के लिए कोई कोर्स अवेलेबल है क्या? बिल्कुल मेंस के लिए कोर्स अवेलेबल है। उसका जो लिंक होगा मैं आपको या तो डिस्क्रिप्शन में या तो कमेंट बॉक्स में पिन करा दूंगा। आप में से बहुत सारे विद्यार्थी ऐसे होंगे जो यह जानना चाह रहे होंगे कि कट, कट ऑफ कितना रहेगा या कट ऑफ के हिसाब से फिर वो अपनी आगे की तैयारी करेंगे। तो मुख्य बात यह है कि आपका कट ऑफ कितना भी जाने वाला हो, आपको यह बात जानना जरूरी है कि परीक्षा का जो यह स्वरूप है और जो प्रकृति है, जो पैटर्न है, उस हिसाब से यह सिलेबस बहुत बड़ा है और उस सिलेबस के लिए आपको अपनी तैयारी चाहे प्रारंभिक परीक्षा के स्तर पर हो चाहे मुख्य परीक्षा के स्तर पर हो, दोनों की तैयारी आपको अभी से ही करनी होगी, चाहे आगे चल के आपको प्रारंभिक देना हो चाहे आगे चल के आपको मुख्य परीक्षा देनी हो। तो इसलिए जरूरी हो जाता है कि आप प्रारंभिक की भी तैयारी करें और मुख्य परीक्षा की भी तैयारी साथ-साथ करते रहें। कोर्स के बारे में जो भी जानकारी चाहिए आपको कमेंट में या डिस्क्रिप्शन में मिल ही जाएगी। तो जल्द ही मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें और पढ़ते रहें। धन्यवाद।